हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज हम बात करेंगे calf में rumen डेवलपमेंट के बारे में। साथियों, जिन पशुओं को हम ruminants बोलते हैं, अर्थात जुगाली करने वाले पशु, उनके स्टमक के चार भाग रहते हैं। पहला rumen, दूसरा रेटिकुलम, तीसरा ओमेजम और एबोमेजम। साथियों, जन्म के टाइम पे जो छोटे ruminants है उनमें rumen की कैपेसिटी रहती है 25 परसेंट और अडल्ट एनिमल में rumen की कैपेसिटी हो जाती है 75 परसेंट यानी 75 परसेंट। जन्म के टाइम पे जो बछिया है उसके न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए एबोमेजम में दूध का डाइजेशन होता है, लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ती है तो न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायर रिक्वायरमेंट भी बढ़ती है, क्योंकि जो छोटा calf है उसको वजन बढ़ाना है। बढ़ती हुई न्यूट्रिएंट की रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए जो rumen है उसका सही टाइम पे सही तरीके से काम करना बहुत जरूरी है। अब साथियों, rumen डेवलपमेंट बहुत जरूरी है अगर आपको छोटे calf को उसकी मदर से अलग करना है या फिर दूध उसका बंद करना है, क्योंकि दूध अगर हम लंबे समय तक देंगे तो उसमें जो कॉस्टिंग है वो ज्यादा रहेगी, calf rearing की जो कॉस्ट है वो बढ़ सकती है। तो rumen डेवलपमेंट का सबसे पहले हम ये जान लेते हैं भी मतलब क्या है। Rumen डेवलपमेंट से मीनिंग है कि जो rumen की कैपेसिटी है वो बढ़े, उसकी जो मस्कुलर एक्टिविटी है वो डेवलप हो, जो डाइजेशन की प्रोसेस है वो अच्छी हो जाए, और डाइजेशन के बाद में जो न्यूट्रिएंट्स हैं उनका एब्जॉर्प्शन भी अच्छा हो जाए। तो ये जो चारों स्टेप्स है इसी को हम rumen डेवलपमेंट बोलते हैं। अब साथियों, rumen डेवलपमेंट स्टार्ट कैसे होता है? जन्म के टाइम पे rumen की कैपेसिटी है 25 परसेंट। कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए rumen के अंदर खाद्य पदार्थ का जाना जरूरी है। दूध rumen को बाईपास करता है, तो सबसे पहले rumen के अंदर में पानी जाएगा, जो आपको जीरो दिन से स्टार्ट करना है। पानी के बाद में पानी घोल का काम करेगा, पानी में ही दूसरी चीजें घुलेंगी, तो सबसे पहला बेस क्या है? पानी। पानी के बाद में धीरे धीरे बैक्टीरिया प्रोटोजोआ वहां पे बनेंगे। Rumen के अंदर पाचन की प्रक्रिया को करने वाले बैक्टीरिया और प्रोटोजोआ ही हैं। सबसे पहले जो भी फाइब्रस मटेरियल छोटा पशु खाएगा उसको डाइजेशन करने के लिए बैक्टीरिया और प्रोटोजोआ को ही काम करना है, तो वो पानी में उनकी ग्रोथ होगी। उसके बाद में rumen की जो एपिथेलियम है, अंदर की जो लाइनिंग है, उसको बढ़ने के लिए वोलेटाइल फैटी एसिड ट्रिगर का काम करते हैं। अब वोलेटाइल फैटी एसिड कब बनेंगे? जब बैक्टीरिया प्रोटोजोआ किसी सबस्ट्रेट को डाइजेस्ट करेंगे, जैसे कि calf स्टार्टर को या फिर हरे चारे को या फिर तूड़ी को। जब उनको डाइजेस्ट करेंगे तो वोलेटाइल फैटी एसिड निकलेंगे। तीन प्रकार के जो वोलेटाइल फैटी एसिड है उसमें सबसे जरूरी ब्यूटेरेट फैटी एसिड है, वोलेटाइल फैटी एसिड है, वीएफए जिसको हम बोलते हैं। ब्यूटेरेट rumen के एपिथेलियम को एनर्जी देगा ग्रो होने के लिए। उसके बाद में प्रोपियोनेट rumen पेपिले की लंबाई को बढ़ाने के लिए दूसरा इंपॉर्टेंट वोलेटाइल फैटी एसिड है। तो साथियों वोलेटाइल फैटी एसिड सही टाइम से बनेंगे तो rumen की जो डेवलपमेंट है वो स्टार्ट हो जाएगी। अब जैसा कि हम बात कर रहे हैं कौन कौन से फैक्टर होने चाहिए rumen के डेवलपमेंट को करने के लिए। तो साथियों rumen डेवलपमेंट जैसे ही होगा तो आप दूध उसका बंद कर देंगे। Rumen डेवलपमेंट के लिए जो फैक्टर है वो है rumen के अंदर पानी जाना बहुत ज़रूरी है। तो आपको ज़ीरो डे से पानी ट्वेंटी फोर सेवन अवेलेबल करवाना है। दूसरा rumen डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है वोलेटाइल फैटी एसिड बनना। तो वोलेटाइल फैटी एसिड बनेंगे calf स्टार्टर से। calf स्टार्टर में पर्याप्त मात्रा में मिनरल्स हैं, प्रोटीन होना चाहिए, एनर्जी होनी चाहिए, विटामिन होने चाहिए। calf स्टार्टर का जैसे ही डाइजेस्ट होगा तो वोलेटाइल फैटी एसिड बनेंगे और rumen की डेवलपमेंट को ट्रिगर करने के लिए, rumen की डेवलपमेंट को स्टार्ट करने के लिए वोलेटाइल फैटी एसिड का बनना बहुत ज़रूरी है। जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं, जितनी भी प्रोटीन डेवलपमेंट की, प्रोटीन प्रोसेस की या प्रोटीन सिंथेसिस की जो प्रोसेस है, उन सबको स्टार्ट करने के लिए rumen में माइक्रोब्स का बनना ज़रूरी है जो पानी में बनेंगे, और माइक्रोब्स के बाद में डाइजेशन जैसे स्टार्ट होगा तो वोलेटाइल फैटी एसिड बाकी का काम करेंगे। तो वोलेटाइल फैटी एसिड कहाँ से बनेगा? calf स्टार्टर से बनेगा। तो वोलेटाइल फैटी एसिड जैसे ही बनने लगेगा, प्रोपियोनेट के रेस्पॉन्स में rumen में पेपिले की ग्रोथ होगी और ब्यूटायरेट rumen की जो वाल है उसको एनर्जी देने का काम करेगा। तो जो कोशिकाएँ हैं वो यहाँ पे प्रोलिफरेट करेगी, सेल्यूलर प्रोलिफरेशन यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। अब साथियों अगर हम बात करें rumen डेवलपमेंट, rumen डेवलपमेंट में सबसे पहले आप देखेंगे ज़ीरो से दो हफ़्ते के आसपास में rumen की कैपेसिटी बहुत ही कम रहती है। आठ हफ़्ते में rumen का डेवलपमेंट थोड़ा और हो गया। तीन से चार हफ़्ते में आप देखेंगे जो rumen की कैपेसिटी है वो थोड़ी और बढ़ गई। और जो मेच्योर है, मेच्योर rumen बारह हफ़्ते के आसपास में जो rumen है वो मेच्योर एनिमल की तरह बिहेव करने लगता है। अर्थात जो छोटी बच्चिया है उसका rumen सही तरीके से डेवलप कब हो जाएगा? बारह हफ़्ते की उम्र में, मतलब तीन महीने के आसपास में। अब साथियों आपको ध्यान ये रखना है, rumen डेवलपमेंट होने से पहले अगर आप calf को वो खाद्य पदार्थ देंगे जो calf पचा नहीं पाता है तो उससे क्या होगा, rumen फूलने लगेगा, छोटे calf का जो पेट है वो लटकने लगेगा, जिसको हम पोट बेली कंडीशन बोलते हैं। तो साथियों तीन महीने से पहले calf क्या नहीं पचा पाएगा? फाइब्रस मटेरियल, जैसे कि तूड़ी और जैसे कि ज़्यादा मात्रा में साइलेज या फिर ज़्यादा मात्रा में हे।
तो साथियों, तीन महीने से पहले आपको कभी भी छोटे calf को, अगर एच एफ गाय की calf की अगर हम बात करें तो तीन महीने से पहले आप तूड़ी न दें। तीन महीने से पहले, जीरो डे से तीन महीने की उम्र में जो calf की फाइबर की रिक्वायरमेंट रहती है वो दस प्रतिशत रहती है टोटल डाइट की। calf स्टार्टर में आठ से दस परसेंट फाइबर रहता है जो पर्याप्त है उसकी फाइबर की रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए। तो अगर आप ज्यादा हरा चारा दे रहे हैं तीन महीने से पहले, या फिर ज्यादा तूड़ी दे रहे हैं जो बहुत ही नुकसानदायक हो सकती है, या फिर ज्यादा हे दे रहे हैं, तो क्या होगा, फाइबर की मात्रा ज्यादा जाएगी और कैपेसिटी लिमिटेड है तो प्रोटीन एनर्जी के लिए जो कंपोनेंट है वो कम पड़ेगा। उससे क्या होगा, calf का जो पेट है वो लटकने लगेगा और बॉडी वेट उसका बढ़ना कम हो जाएगा। तो फाइबर कितना चाहिए तीन महीने से पहले डाइट का? दस प्रतिशत। इससे ज्यादा देंगे तो पोर्ट बेली कंडीशन हो जाएगी। तो आपको पोर्ट बेली कंडीशन अवॉइड करने से, करने के लिए क्या करना चाहिए, तीन महीने से पहले आप तूड़ी न दें, साइलेज थोड़ा बहुत दे सकते हैं, हरा चारा भी थोड़ा बहुत आपको देना है। मेजर कंपोनेंट क्या रहेगा तीन महीने से पहले? दूध, दूध के बाद में पानी और calf स्टार्टर, तो जिससे आप calf का सही वजन बढ़ा पाएंगे और उसमें पोर्ट बेली कंडीशन या पेट टूटने की जो समस्या है वो आपको नहीं देखने को मिलेगी। अब साथियों, यहाँ पे तीन पिक्चर्स आप देख रहे हैं। rumen डेवलपमेंट का मतलब उसकी कैपेसिटी बढ़ना, उसका साइज बढ़ना, उसमें डाइजेशन की प्रोसेस तेज गति से स्टार्ट होना और डाइजेशन के बाद में जो न्यूट्रिएंट्स निकल रहे हैं उनकी एब्जॉर्प्शन के लिए पेपिले की ग्रोथ होना। तो साथियों, अगर हम किसी calf को अकेला दूध दे रहे हैं तो उसमें rumen में कोई काम नहीं हो रहा है, क्योंकि दूध जाएगा एबोमेजो में, rumen में कोई भी काम नहीं हो रहा है तो वोलेटाइल फैटी एसिड नहीं बनेंगे, और जब तक वोलेटाइल फैटी एसिड नहीं बनेंगे rumen की जो, जो वाल है उसमें किसी भी प्रकार का चेंजेस नहीं होंगे, किसी प्रकार के बदलाव आने शुरू नहीं होंगे। दूसरे में आप देखेंगे आपने दूध दिया और थोड़ा बहुत हे दिया, हे में एनर्जी प्रोटीन की मात्रा कंपेरेटिवली calf स्टार्टर की कम रहती है, तो यहाँ पे भी देखेंगे पेपिले की ग्रोथ नहीं हुई, और यहाँ पे आप देखेंगे आपने दूध दिया और calf स्टार्टर दिया तो rumen में जो पेपिले की ग्रोथ है वो अच्छी खासी होगी। अब पेपिले की ग्रोथ का क्या सिग्निफिकेंस है? rumen की वाल में पेपिले की ग्रोथ होने से एब्जॉर्प्शन के लिए जो सरफेस एरिया वो बढ़ेगा, तो ज्यादा से ज्यादा न्यूट्रिएंट्स डाइजेशन के बाद में जो rumen है वो एब्जॉर्ब कर पाएगा और ब्लड के माध्यम से फर्दर प्रोसेसिंग के लिए जो एनिमल का शरीर है उसको भेज पाएगा। तो पेपिले की ग्रोथ होने के लिए वोलेटाइल फैटी एसिड बनना बहुत जरूरी है, और वोलेटाइल फैटी एसिड कहाँ से मिलेंगे? calf स्टार्टर से मिलेंगे। तो आप calf स्टार्टर छोटे calf को तीन दिन की उम्र के बाद में आधा आधा मुट्ठी आपको शुरू कर देना चाहिए। धीरे धीरे calf स्टार्टर आप बढ़ाएं, तीन महीने की उम्र तक आप कोशिश करें कि calf स्टार्टर जितना छोटा पशु खा ले उतना ही अच्छा है।
एडलिबिटम calf स्टार्टर फीडिंग आपको तीन महीने से पहले एच एफ calf के लिए आप करेंगे तो उसका वजन प्रॉपर तरीके से बढ़ेगा, rumen का डेवलपमेंट भी अच्छा होगा। अब अगर हम rumen की बात करें कैपेसिटी बढ़ने की, तो जन्म के टाइम पे कैपेसिटी 25% रहती है टोटल स्टमक की, धीरे धीरे इसको हमें 75% तक लेके जाना है। दूध जैसे हमने पिलाया तो rumen में दूध नहीं जाएगा क्योंकि इसोफेजियल ग्रुप से दूध एबोमेजम में आ जाएगा, तो rumen में कोई भी काम नहीं होगा। अगर हम दूध के साथ में पानी दे रहे हैं और calf स्टार्टर भी दे रहे हैं जो rumen में आएंगे, तो rumen की जो डेवलपमेंट होने की प्रोसेस है वो तेज गति से स्टार्ट हो जाएगी। अब साथियों अगर हम बात करें न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट calf की, तो ये एक इलेबोरेट टॉपिक है, किसी हम वीडियो में हम बात करेंगे पूरा डिटेल से, लेकिन कुछ बेसिक पॉइंट्स हम बात कर लेते हैं। calf को वजन बढ़ाने के लिए उसकी जो मस्कुलर ग्रोथ है वो होना जरूरी है। मस्कुलर ग्रोथ करने के लिए छोटे calf को प्रोटीन कंपेरेटिवली ज्यादा मात्रा में चाहिए। तो छह महीने से पहले पहले का जो calf है उसको प्रोटीन में जो calf स्टार्टर है, calf स्टार्टर में जो प्रोटीन है वो ट्वेंटी फोर परसेंट के आसपास में होना चाहिए। फाइबर की मात्रा calf को आपको कम देनी है, calf फूड स्टेज छह महीने तक फाइबर आपको कम देना है। एनर्जी टू प्रोटीन रेशियो कितना होना चाहिए? Protein to energy ratio forty six point is to one, मतलब प्रोटीन की रिक्वायरमेंट ज्यादा है, एनर्जी की रिक्वायरमेंट कंपेरेटिवली कम है, क्योंकि जो calf है उसको अपना स्ट्रक्चर खड़ा करना है, अपना जो बॉडी स्ट्रेचर है वो डेवलप करना है, तो इसके लिए प्रोटीन की रिक्वायरमेंट ज्यादा रहती है। तो छोटे calf को आप प्रोटीन ज्यादा देंगे। इसके बाद में एनर्जी की रिक्वायरमेंट है, फाइबर आप कम रखिए, टोटल डाइट का दस परसेंट से ज्यादा आपको फाइबर नहीं देना है। मिनरल्स विटामिन प्रॉपर होने चाहिए, मिनरल्स विटामिन से जो calf है उसमें बीमारियां कम आएंगी और उसकी जो बॉडी वेट है वो प्रॉपर तरीके से बढ़ेगा। अब साथियों हम बात कर लेते हैं विनिंग। calf की विनिंग का क्या मतलब है? calf की विनिंग का मतलब यह है जब calf की डिपेंडेंसी दूध पे कम हो जाए। calf की डिपेंडेंसी दूध पे कम हो जाएगी तो आप उसको उसकी मदर से अलग कर पाएंगे। calf की दूध पे डिपेंडेंसी कम करने के लिए calf के rumen को जो अल्टरनेटिव फीड रिसोर्सेज हैं उनको डाइजेशन करने की कैपेसिटी होनी चाहिए। इसके लिए rumen का डेवलपमेंट होना बहुत जरूरी है। तो साथियों calf का जो rumen डेवलपमेंट अगर आप सही राशन से आप calf के rumen के डेवलपमेंट को कर सकते हैं। राशन आप उसका अच्छा रखिए, जैसे कि मैंने आपको बताया अगर rumen डेवलपमेंट अच्छा है तो आप उसको जल्दी से जल्दी calf स्टार्टर ज्यादा देंगे। जब एक किलोग्राम calf स्टार्टर खाने लग जाए आप उसका दूध बंद कर सकते हैं और बारह हफ्ते की उम्र के आसपास में सही तरीके से rumen का डेवलपमेंट हो जाना चाहिए। साथियों बारह हफ्ते के आसपास में ही calf का जो इम्यून सिस्टम है वो भी अच्छे तरीके से काम करना शुरू कर देता है।
तो आप देखेंगे विनिंग जैसे छोटा calf है उसको दूध की मात्रा ज्यादा हमें देनी चाहिए क्योंकि उसका rumen डेवलपमेंट नहीं है। जैसे जैसे rumen डेवलपमेंट शुरू होता है, अच्छे तरीके से हो रहा है, दूध की मात्रा धीरे धीरे हम कम कर देंगे और जिस दिन calf स्टार्टर एक किलो खाने लग जाए दूध आप बंद कर सकते हैं आठ से नौ हफ्ते की उम्र में, उसी को हम बोलते हैं विनिंग। फिर धीरे धीरे हम कंसंट्रेट बढ़ाएंगे और rumen का डेवलपमेंट सही तरीके से हो गया तो कंसंट्रेट के बाद में हम जो फोरेजेस हैं जैसे कि साइलेज या हरा चारा या तूड़ी, वो भी धीरे धीरे हम बढ़ाएंगे। तो तीन महीने से पहले आपको कुछ चीजें ध्यान रखनी है। तीन महीने से पहले आप तूड़ी न दें, ज्यादा फाइबर और साइलेज भी न डालें, calf स्टार्टर जितना खाए उतना अपने को देना चाहिए। तूड़ी हरा चारा क्यों नहीं देना है, उसके पीछे लॉजिक है कि हमें फाइबर दस परसेंट से ज्यादा नहीं देना है। ज्यादा फाइबर देंगे एनर्जी प्रोटीन के लिए जो कंपोनेंट है वो कम पड़ेगा, calf का बॉडी वेट सही तरीके से नहीं बढ़ेगा। अगर बॉडी वेट सही तरीके से नहीं बढ़ेगा तो वो calf जब गाय में कन्वर्ट होगा, वो calf बछिया जब गाय बनेगी तो आपको दूध का उत्पादन कम मिलेगा। अब साथियों अगर हम मोटा मोटा बात करें, दूध की रिक्वायरमेंट 160 लीटर के आसपास में 10 परसेंट के हिसाब से बनती है। calf स्टार्टर धीरे धीरे हम बढ़ाएंगे, दो किलोग्राम तक लेके जाएंगे और जो टोटल ड्राई मैटर इंटेक है वो भी हम धीरे धीरे बढ़ा के दो परसेंट बॉडी वेट का ड्राई मैटर इंटेक हम लेके जाएंगे। तो calf स्टार्टर अगर आप छोटे calf को देंगे वजन अच्छा बढ़ेगा और आपका जो calf है वो जल्दी गाय में तब्दील होगा। 24 महीने का जो हमने टारगेट लिया है, 24 महीने में आप बच्चा को गाय में कन्वर्ट करके 24 महीने में आप दूध का उत्पादन ले सकते हैं। तो साथियों मैं उम्मीद करता हूं rumen डेवलपमेंट से जुड़ी हुई ये जो कुछ चीजें हैं ये आपको पसंद जरूर आई होंगी। अगर आपको ये चीजें अच्छी लगी हैं तो आप अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें और ये जो चैनल है प्लेटफॉर्म जिसका होल सोल टारगेट है अपने किसान भाइयों तक सही जानकारी पहुंचाना, तो इसको आप लाइक करेंगे, सपोर्ट करेंगे तो वो अच्छा रहेगा। Thank you.